तो हाँ अभी जस्ट थलापति विजय की गोट देख कर आ रहा हूँ और कह सकता हूँ ये मूवी प्योर फ़ैन सर्विस है। एक तरह से थलापति के जो फैंस हैं, ये मूवी स्ट्रेट फॉरवर्ड उनके लिए ही डेडिकेट करके बनाई गई है। यहाँ पर उनके कई सारे कॉल बैक्स हैं, कई सारे सिग्नेचर मूव्स हैं, कई सारे डांस मूव्स हैं, जो कि फैंस को उनके पुराने मूवीज़ की याद दिलाएगी। एंड ऑब्वियसली कई सारे कैमियोज, ईस्टर एग्स उनके फैंस के लिए इस मूवी में डाले गए हैं। तो हाँ, एक तरह से कह सकते हो कि इस मूवी को ओनली फैंस के लिए बनाया गया है, जो कि बाकी ऑडियंस शायद उतना एंजॉय नहीं करे। मैं अगर अपना पर्सनल रिव्यू स्टार्ट करूँ कि मुझे मूवी कैसी लगी, तो मुझे मूवी बिल्कुल भी पसंद नहीं आई है। चलो डिटेल में बात करते हैं मूवी के सारे पॉजिटिव्स एंड निगेटिव्स जो कि मैंने मूवी में नोटिस किए। सबसे पहला मैं पॉजिटिव जो बोलूँगा वो था थलापति विजय की परफॉर्मेंस। मतलब उन्होंने दोनों ही कैरेक्टर, उनका इस मूवी में डबल रोल है, आपने ट्रेलर में देखा ही होगा। तो हाँ, दोनों ही कैरेक्टर को बहुत ही अच्छे से प्ले किया है। आप इजिली दोनों कैरेक्टर के परफॉर्मेंस में, नेचर में, पर्सनैलिटी में डिफरेंस फील कर पाते हो। मूवी में कई सारे एक्शन मोमेंट्स ऐसे हैं जो कि कूल लगते हैं, मैंने एंजॉय किया। हाँ, सारे एक्शन सीक्वेंस नहीं, कुछ ही एक्शन मोमेंट्स थे जो कि मुझे काफी अच्छे लगे, थिएटर एक्सपीरियंस के हिसाब से काफी सही थे। Then अगर क्लाइमेक्स पे आए तो वहाँ एक सीक्वेंस था जहाँ जो दोनों डबल रोल वाले कैरेक्टर्स हैं वो आमने सामने थे, कन्वर्सेशन कर रहे थे। वो वाला सीन मुझे काफी बढ़िया लगा। वहाँ पे जो ड्रामा था वो काफी सही था, वहाँ पे ह्यूमर और जोक्स भी काफी सही थे। तो हाँ, वो वाला मोमेंट मुझे सही लगा। एंड स्पेशली मैं यहाँ सबसे ज्यादा अप्रिशिएट करूंगा कि मूवी में जो डी एजिंग की गई है काफी सही तरीके से की गई है और लगता है कि भाई हाँ, यंग एक्टर वहां पे खड़े हैं। ऑब्वियसली यहाँ पर मेकअप और वीएफएक्स का यूज करके उन्होंने ऐसा किया होगा, जो कि काफी तगड़ा है, काफी बढ़िया है। लेकिन अगर अब नेगेटिव पॉइंट्स पे आए तो भाई नेगेटिव मूवी में भर भर के हैं। सबसे पहला और ऑब्वियस नेगेटिव जो इस मूवी का वो है रन टाइम थ्री आवर्स का। अब थ्री आवर्स का रन टाइम मैं बुरा नहीं बोलता हूँ, वो इसलिए नहीं बोलता कि अगर मूवी में वर्दी सीन्स होते हैं तो वो थ्री आवर भी कम लगते हैं, वो तीन घंटे भी आपको लगते हैं कि भाई मूवी में और होना चाहिए था। लेकिन मोस्ट ऑफ द सीन्स जो मूवी में थे वो खींचे हुए लग रहे थे, वो बिना मतलब का स्ट्रेस्ड फील हो रहे थे। चाहे आप कोई एक्शन सीक्वेंस ले लो, ड्रामा सीक्वेंस ले लो या इवन क्लाइमैक्स ले लो, क्लाइमैक्स ऐसा लगता है कि अब एंड होगा, अब एंड होगा, लेकिन वो क्लाइमैक्स कभी एंड होता ही नहीं है। एक तरह से बहुत बार सीन्स को खींचा गया है जिससे कि थ्री आवर्स का रन टाइम उतना वर्थ इट नहीं लगता है और मूवी बहुत सारे सीक्वेंस में बोर करने लगती है। फिर इस मूवी में मुझे सबसे ज्यादा बुरा लगा, और ये कंप्लेन मेरा ऑलमोस्ट सारे इंडियन मूवीज से रहता ही है लगभग, वो था इसके सॉन्ग्स का प्लेसमेंट। मतलब भाई सॉन्ग्स के प्लेसमेंट इतने अब्रप्ट हैं कि मैं बता नहीं सकता। और ऊपर से हिंदी डबिंग में जो गाने का कचड़ा करते हैं वो तो एक अलग ही मैटर है, लेकिन हाँ सॉन्ग्स के प्लेसमेंट बहुत ही ज़्यादा अब्रप्ट है। आउट ऑफ नोवेयर एक्टर बोलता है कि लेट्स सिंग और गाना स्टार्ट हो जाता है। कुछ और मोमेंट हो रहा होता है, सीरियस मोमेंट हो रहा होता है, अचानक से रोमांटिक सॉन्ग आ जाता है। तो हाँ, ऐसा दो तीन सॉन्ग्स के साथ इस मूवी में हुआ है। अब देखो, अगर मूवी की स्टोरी लाइन प्लॉट उतनी अच्छी नहीं होती है तो उसका बीजीएम बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। स्पेशली अनिरुद्ध ने जब से साउथ इंडस्ट्री में म्यूजिक देना स्टार्ट किया है, बीजीएम एक यूएसपी हो गया है हर मूवी का, और उनकी बीजीएम एपिक होती है, ये सब जानते हैं। तो वही चीज एक मिसिंग लगती है इस मूवी से। मूवी का बीजीएम बहुत ही ज्यादा एवरेज है बहुत सारे सीन्स में, बहुत सारे सीन के टोन्स में वो म्यूजिक सूट ही नहीं कर रहा था। लिटरली ऐसा बीजीएम यूज किया गया है। तो हाँ, एक अच्छा बैकग्राउंड म्यूजिक ना होना एक मेजर मिसिंग पॉइंट मूवी का लगता है। और जैसा मैंने मेंशन किया ही कि मूवी का जो प्लॉट है, जो स्टोरी है, वो बहुत ही ज़्यादा Outdated है। आपको ऐसा फील होता है कि आप 10 साल पुरानी कोई हिंदी डब्ड मूवी देख रहे हो टीवी पे, सेट मैक्स पे, तो वो वाली फीलिंग आती है। ये मूवी काफ़ी एक Outdated वाली फीलिंग देती है। ओवरऑल मैं यही बोलूँगा कि हाँ, मूवी में कुछ पॉजिटिव्स थे, कुछ नेगेटिव्स थे, लेकिन मेरे लिए पर्सनली नेगेटिव्स ज़्यादा थे इन कंपैरिजन टू पॉजिटिव, जिससे मैंने ये मूवी उतना एंजॉय नहीं किया। थिएटर में मोस्टली मैं बोर ही हुआ हूँ due to its predictable plot and story line. पर हाँ, 110% थलापति विजय के जो फैंस हैं वो ये मूवी एंजॉय करेंगे। पर मेरे अकॉर्डिंग मूवी ऐसी होनी चाहिए जो कि पुरानी फैंस को भी केटर करे और कुछ नए ऑडियंस को भी एक्टर का फैन बना दे। तो ये मूवी उस कैटेगरी में तो नहीं आती। फिर भी आपने अगर मूवी देखी है तो आपको ये मूवी कैसी लगी कमेंट में जरूर बताना। आपका एज अ फैन क्या पर्सपेक्टिव रहा और जो नॉर्मल ऑडियंस है जिन्होंने मूवी देखी उनका क्या पर्सपेक्टिव रहा, सबको ही कमेंट में जरूर डिस्कस करना। मैं मिलता हूं आपको फिर से किसी और रिव्यू के साथ। टिल then, be desi, be nerd.